hello everyone, welcome to electrical engineering हमसके, उस आज के session में भुए आपके आने वाल骰 एक्साइमनेशन ITaj instructor, electrician और wireless Man के examination के लिए consecutive 5th number का session हम लोग discuss करने वाले गईज़ के session में में моίνली Number Soldering और उसके अलग लग types रहते हैं, जहां Pेहते हैं एक questions जो है, definitely अव्म पूछओँए चोटे-चोटे questions हम में collect करते हो चलना गई ताकि आपके 40 questions है उसमें से आपका एक भी questions wrong ना हो ठीक है यह भी काफ़ी important topic ही गई solving और उसके types उसके बाद हम लोग underground cables के बारे में discuss करेंगे कुछ हम लोग important data के साथ में हम लोग आज का session की discuss करने वाले कहीं पर भी skip नहीं करने काफी चोटा सा और काफी useful session रहने वाला है आपके आने वाले examination इसको अगर देखा नहीं होगा तो इसको जाके watch कर सकते एक आपके चीज में पता देता हो एक मैंने अपके लिए अगर आपने नहीं देखा होगा उसको अब चैनल पर जाके playlist को follow कर सकते सारे one-by-one sessions आपको वहाँ पर देखने को मिलेंगे क्वेशन हमने क्या पूछा था इंसुलेशन प्रोड़ेट अन्ट केबल सार मेंली कंसिस्ट और पीवी सी एन एक्सल पी टीके पीवी सी का फुल फॉर्म पता होगा तो वह भी आप धान में रख लिजी का है क्वेशन का बनके एक्जामनेश में पूछ आज सकता है और एक करेंशर आ गया और इस कोशिन का करेंशर दिया उन टॉप फाइव स्टुएंट्स के नाम है महेश मूतिलाल सुधिर नाराइट एन सुमिट शॉट आप भी चाहते हो कि आपका नाम में नेक्क सेशन मेलू सेशन में कोई आपको मैं एक चोटा सा एक बेसिक सा कोशिन कोशन को सबकार बेंसी इसे कोस्वे चैशन को चुरू करते हैं को इसको प्लॉम्बिंग कोविसुन सब्सकूरिए उसके सब्सक्राइए देखे अगर हम लोग plumbing f u tin man solder question में अगर ये भी आपको factor दिखाए दिया तो भी आपको answer वही मारक है नहीं और अगर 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 आपको करेक्ट एंसर मारक कुरूंगा वही आपको ध्यान में रखना होगा तो टीन और लेड की जो मात्रा है रहती हो 50-50% है अगर हम लो plumbing f u tin man solder की बात करते तो यहाप आप देख सकते हो इसका working temperature कितना है 212 degree centigrade अगर degree centigrade में पूचा गया तो यहाप अगर Fahrenheit पूचा गया तो 413.6 Fahrenheit इसका correct answer हो जाएगा हमारा इसका use कहाँ पर यहाँ पर हमारा question मनता है इसके application के उपर जनरली question मनता है वह हमार पस heavy duty heavy duty soldering के हम अंदर हम लोग की plumbing tin man solder करते अब सबसे major चीज है कि इसमें lead और teen की मातरा कितरी ते कितना percentage रहता है तीन रहता है 50% और lead रहता है हमारे 50% electrician solder के अगर हम ब्लोग बात करें जहाँ हमारा use होता है tinning and soldering electrical joints electrical joints के लिए हम लोग जो use करते तो वहां पर जो उसका working temperature रहता है वह रहता है सिर्फ 185 degree centigrade अगर हम ब्लोग बात करें तो 365 उसका correct answer हो जाएगा तो उसमें जो तीन का मातरा रहता हो रहता है 60% और lead रहता है हमारा 40% ध्यान में रहता है electrician solder के लिए composition रहता है tin की मातरा 60% रहती है और lead में रहता है हमारा पस 40% fine soldering अगर हमेरा करना है तो हमेरे उसका temperature रहता है वह भी उसके कम हो जाता है ठीके और हमारा जो उसमें tin का मातरा रहता है वह हमारा 63% हो जाता है और यहापर lead की जो मातरा है हमारी 37% हो जाती तो यह स बाहिए जितने भी questions इसमें से बना ले examiner आपको इसमें से accurate answer आपको आना ही आना है तो यह आपको चीज़े बात है यह जो आपको चीज़े मैं बता रहा हूँ वो आपको ध्हान में रहता है ठीक है option A हापे हमारा correct answer आजाएगा next question is which of the falling factor does not affect the choice of solder choice of solder को इसमें से कौन सा factor affect नहीं घरता ऐसे हमें question ने पूछा गया तो flow of current ठीक है यह flow of current यहापे हमें define नहीं कर सकते है कि हम लोग primary stage की बात करें क्योंकि अगर हमारे बस जो factor influence करते है हमारे choice of solder को select करते रहे तो आपे place of use कहा use कर रहे है melting point उसका कितना है solidification range किया उसकी strength कितनी है hardness किसा है seal ability कितना है और price का यह हमारे factors हम लोग decide करते हैं okay तो option D आप हमारा correct answer आड़ेगा अगर आपको session पसद ना रहो गई तो please electrical engineering MCQS को subscribe किजीगा आपका एक एक सब्सक्रिप्रिप्शन आपके examiner तक जितना आप हमें response दोगे उतना ही मैं आपके लिए sessions provide कर दोगा so it is win-win situation जितना आप इस session को like करोगे share करोगे आपके दोस्तों के साथ ठीक है जितना आपके comments के माध्यम से में response मिलेगा उतना image ज्यादे स्यादा multiple sessions आपको आपको देख रहोगे कि 5 अभी तक 5 sessions हमें regularly without any break हमने लिए इस तरीके से अगर आपका response हमें काफी अच्छा मिल रहा है हाला कि I definitely appreciate that और अगर कि इस्तामाल क्या होता है आपने इस तरीके से सॉल्टरिंग फ्लक्स देखा है होगा अगर नहीं देखा होगा तो आपको बता होता क्या है कि जो हमारे पास में oxide रहते है इस से हमारा सॉल्टरिंग प्रापर नहीं होता है ठीक है तो उसमें कौन से हम लोग सॉल्टरिंग फ्लक्स इस्तेमाल करेंगे सॉल्टरिंग गल्वनाइस आयन के लिए तो हम लोग hydrochloric acid के लिए हम लोग यूज करेंगे option D यहाप हमारा correct answer जागए यह काफी easy flow of solder हमें फ्रवाइड कर आता है ठीक है अगर हम लोग अच्छी तरह की से फ्लक्स का प्रपर यूज करते थो सॉल्टरिंग क्या हता है सॉल्टरिंग इस प्रोसेस ऑफ जॉइनिंग टू मेटल प्लेट्स और कंडेक्टर विदाट मेल्टिंग दें बीना उस कंडेक्टर को मेल्ट किया बना हम लेकर हम लोग दो कंडेक्टर को या फिर दो मेटल प्लेट्स को जॉइन करते है जिसका मेल्टिंग पॉइंट कंडेट है ऐस कंपर टुँछ प्लेट बित यू बहुट्स से बहुत को क्वशन आपको पूछे या लक्ते तो आपको ध्यान मेल्टन होगा flux का है है flux is a substance used to dissolve oxide on the surface of conductor and to protect against deoxidation during the soldering process okay यह बात आपको ध्यान में रखना हो फिलाल इस question का correct answer के था option D okay so बढ़ते हैं भी हमारे next table के और जो की काफी important है अब इस से आपके चाहे जितने question आप रेम आप कर लो लेकिन अगर यह आपको definitely correct answer आने वाल है यहाप हमारे पास में अलग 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 फ्लक्सिस है पाट छेद अलग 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 तरीके हम लोग यह जिंक लोट का सुटेबल फ्लक्सि यूज करेंगे ठीक है टाइप अफ सॉल्टर बोले गए अगर हम लोग बोलेंगे इसको तो यह हमारा टीन मेंस सॉल्टर फाइन वर्क किलिए हम लोग के सब्सक्राइब करते हैं इसके लिए हमारे पास कौंसर शूटेबल फ्लक्सि उस तरह किसे रोजीन और टालो के लिए आप यहाप इसने information में प्रोइट किया उसको अची तरीके से पढ़ सकते हो चाहे जितना आपको अलग-अलग framing में questions पूछे जाएंगा इससे आपको ultimately जो मैं आपको बता देता हो guys question जो पूछे जाएंगा अची तरीके से इक्वली आप without any wasting time आप quickly answer mark कर सकते हो जो आपको में information प्रोइड कर रहा हो काफी इंपॉर्डेंट रही तरीके से ध्यान में रखने होगी बड़ते भी मारे next question क्यों question काफी simple है देखिए which of the falling is the most common method of soldering की आपको पता ही हो अगर अगर पर इसी यूस्ट हो तो soldering with a soldering iron ठीक है यह जो आप देख सकते हो soldering iron हम लोग देख सकते काफी day-to-day life में हर हर मान लोग अगर हम लोग कह सकते 80% काफी common question हमारा यह नहीं था कि हम लोग यह इस तरीके से questions को फ्रेम आप कर पाए इस से अलग अलग जो हमारे बासे methods है वह हम लोग देख लेते सबसे पहले था हैं कि अगर voltage और voltage के बाद की जाए तो यह stable के माध्यम से अब ध्यान में रख सकते हैं काफी important है ठीक है अच्छी तरीके से note करना है सारी values को 6 वोल्ट से लेके 240 वोल्ट तक से अपने value दिये साथ से उसका voltage rating में मैंने mention करके रखा है 612 और 24 यह जो आपको देखाई दे रहा होंगा तो यह हम लोग DC में भी यूज़ करते हैं तो यह आपको confusion नहीं होना है ठीक है तो हो नहीं तो आपके मन में आ जाएगा कि sixfold DC किस तरीके साय करके तो यह बात आपको confusion नहीं रखना होगा यह हमार काफी common method is soldering कर दो अगर हम लोग wires को join करना चाहते तो हम लोग इसको commonly use कर सकते मार्केट में मिल जाता है around 100 से लेके 200 रुपीस था ठीक है उससे कम में भी हाला कि मिल जाता है अलग अलग हमारे पास में methods of soldering है तो जिसमें हमारे पास में temperature control है ठीक है अगर मानलो होता कि जो एक particles देख रहे हो इसको हम लोग tip cleaning के लिए हम लोग इसको use करते है ठीक है tip cleaning के लिए हम लोग इसको use कर सकते है यहां पर हमारे एक solder fix रहता है यह holder है ठीक है यह आपको जो normal आपको जो इमेज है मैं आपको वह भी प्रवाइड कर दोंग जिससे आपको examination में वह ऐसा भी इस तरह की से options रह सकते हैं तो confusion बन सकता है ठीक है देखते है भी मारा next method next time हम आपको soldering with a flame ठीक है यह हम लोग यूज़ करते है फॉर लार्जर जॉप सच आस पाइपिंग और केबल वर्क वेहिकल बोडी रिपैस और सम अप्लिकेशन इन बिलिदिंग ट्रेड इसके लिए आपनोंगे यूज़ करते हैं जैसे पाइपिंग और केबल वर्क के लिए हमें यूज़ करना होगा तो soldering with a flame ऐसा है आपको image दिया जा सकता है और next time हम आप इसमें dip soldering, dip soldering is used for quantity production and for tinning work, अब देखें deep soldering यह काफे interesting चीज़ है अगर आपने PCB देखेंगे PCB का full form क्या होता है printed circuit board printed circuit board circuit का full form CIR, CUIT आता है लेकिन मैं आप लिख लिए इसमें क्या होता है इसमें जो molten रहता है ठीक है यह यहाँ पर जो solder है यह काफी molten form में हमारा एक पिगला होगा molten हमारा यहाँ पर रहता है अब भी जब भी हमारे पास PCB रहते है उसके अंदर क्या क्या करते है one shot आपकी जो registers हो गया तो हमारे पास जितने भी हमारे पास से portions है ठीक है वह हमारे automatic solder करके आते हैं तो मान लोग क्या होता है यह से one by one हमें solder करने की ज़रूरत नहीं रहती है यह हमारा dip soldering में हम लोग यूज करते है अब यहाँ पर जो मनें line ने mention किया है यहाँ से question बनते इसको बिल्गल भी skip नह दे रहा हो so that already आप alert रहो okay next आते है हमारे machine soldering यह हम लोग industrial application के लिए इसको machine soldering का इस्तरमाल कर सकते है अब यह जो एक question बन सकता है guys most probable chances ऐसा कि आपको shapes बताए जाएंगे soldering bits के ठीक है अब यह आपको soldering bits कहाँ पर होता है यह जो आप देख सकते हैं होता है pyramid, conical, round bevel, chisel taper होता क्या guys अगर मैंने मान लो इसमें से अगर highlight कर दिया तो आप अभी क्या अभी ठीक है इसको pause करके हमें आप खुद को खुद से लिखके देख लिजेगा ठीक है काफी कबर confusion में हो जाता है अब देखिए यहाँ पर आपको identify करने के लिए पूछा सकते है क तो यह काफी important चोटी-चोटी चीज़ होना, अगर paper fundamental बनता है ना guys question बनता है तो यह इस तरीके से एक है question अगर miss हो जाते तो आप समझ जाएएगा, 40 question है तो already अगर आपके पास में, एक है question अगर आप लूस करते तो काफी उसका impact पड़ेगा आपके selection के उपर तो यह बात आपको ध्यान में रखने होगी, यह हमारे पास कुछ methods of soldering है, ठीक है पाच method सी यह extra जो हमने बता है, यह shape of soldering bits है, यह आपको ध्यान में रखना होगा, सब हम लोग बढ़ते हैं हमारे next question के और question काफी simple है, which IS code gives details of chemical composition of soft solder and their grade used for a soldering aluminum conductor, इसमें से कौन सा IS code जो हमें बताता है, जो हम लोग soft solder और उसका soft solder की use करते है, अगर हमें aluminum conductor को solder करना होगा, तो उसके chemical composition के बारे में, उसके grades के बारे में, कौन सा IS code हमें इसमें से refer करना होगा या फिर हमें इसका standardization बताता है, तो काफी simple जा question है, और यह ऐसे question जो है, examination में बनते ही बनते हैं, ठीक है, ध्यान में रखीगा, इसका correct answer होगा, option B, जो है हम रपास IS 5479-1985, option B, यहाँ पर हमारा correct answer होगा, यह question काफी important है, skip मत किजीवा, definitely इसका IS code आपको ध्यान में रखना यह इसका इसका इसकार करते हैं, हमारा correct answer जागा, इस तरह के से any of these option रहा, all of these भी रहा, तो आपको confusion नहीं करने, option C, यह आपको एमारा correct answer जागा, तो यह थे गई, कुछ important question on soldering और उसके types के related, अगर इसमें से कोई भी आपको point additional चाहिए होगा, तो मुझे बता दीजे का next session म मैं आपको provide कर रहा दूँगा, आपके लिए खुश कब दिएगा, जल्दी से जल्दी में mock test आपके लिए release कर रहा हो, आप सो आपको बने रहे हैं हमारे electrical engine mcqs के channel के उपर, ठीक है, दोनों पे application download कर लिजेगा, आपको non technical के preparation करने, तो coachify को download कीजेगा, और technical का preparation करना, जहा में जरूर comment box में comment करेंगे, जितना आपका अच्छा response रहेगा, उतने maximum number के mock test में आपको provide कर दूँगा, आप समझ सकते हो कि 20 mock test मतलब कितना होता है, 20 multiply by 40, अगर हम लोग करते हैं तो 800 questions आपके preparation में हो जाएंगे, ठीक है, अगर यह चाहते हो, तो मुझे जरूर comment box में हर एक aspirants, जितने भी prepare कर रहे होंगे, जितने aspirants को लगता है कि CBT2 में उनका अच्छा score आना चाहिए, तो मुझे जरूर बताएगा, जल्दी से जल्दी सका number of mock test, हाला कि मैं minimum 10 mocks तो provide कर रहने हो, लेकिन आप अगर जितना आपका अच्छा response रहेगा, वो भी काफी affordable rates में आपको provide कर दूँगा, आपको में mock test हमारे electrical engine, हमसे के application के उपर में provide कर दूँगा, तो उसका जितना आपका response रहता है, उसके accordingly में आपको number of mock test provide कर रहेगा, तो आप मुझे बता ही कि 10 mock test ही है, 20 mock test ही है, उसके accordingly हम लोग उसके schedule रिलीस कर देंगे, next session के लिए मैं question छोड़ के जारो, question काफी simple है, reflection factor और coefficient of reflection is what, ठीक है, इसका correct answer मुझे comment box में comment करके बताईगा, आज का session कैसा लागए है, मुझे जरूर आपकी feedback के मादम से comment box के मादम से comment करके बताईगा, next session के लिए हम लोग मिलते हैं, और उसमें हम लोग underground cables की बारे में बात करेंगे, हमारे चनल, electrical engineering, हमसे को य comment box के मादम से comment करके पूच सकते हो, any other queries के लिए भी आप हमें application की द्वारा contact कर सकते हो, so thank you for watching this session guys, have a nice day, मिलते अभी हमारे next session में,